Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Yojana की हमें पिछली किस्त नहीं मिली है और आगे भी किस्त मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, हम कैसे पता कर सकते हैं। साथ ही अगर हमें पिछली किस्त नहीं मिली है तो किन कारणों की वजह से हमें ये किस्त नहीं दी गई, यानी कि दो हज़ार रुपये नहीं दिए गए। अगर कोई ऐसा किसान है जिनको पिछली किस्त नहीं दी गई, बाकी सभी किस्तें दी गई है, साथ ही अगली किस्त अगर वो लेना चाहता है तो उसे अपने पीएम किसान योजना के पोर्टल पर अपने फॉर्म को अपडेट करवाना होगा। यानी कि अगर लैंड सीडिंग में नो लिखा हुआ आ रहा है तो यस करवाना होगा। साथ ही अगर बैंक खाते से आधार लिंक नहीं है तो उसे लिंक करवाना होगा, या फिर हमारे बैंक खाते से आधार लिंक है लेकिन डीबीटी एक्टिव नहीं है तो किस तरह से हम अपने बैंक खाते में डीबीटी एक्टिव करवा सकते हैं। नमस्कार साथियों, आप सभी देख रहे हैं Job Alert Guru. आज हम आपको बताने वाले हैं कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की अगर आपको चौदह नंबर किस्त लेना है तो आपको अपने फॉर्म में क्या करना होगा। यानी कि आपको तेरह नंबर किस्त नहीं दी गई, लेकिन अगर आप चौदह नंबर किस्त लेना चाहते हैं, दो हजार रुपए लेना चाहते हैं, तो आपको पीएम किसान सम्मान निधि योजना के फॉर्म में क्या अपडेट करवाना होगा। साथ ही पीएम किसान योजना की चौदह नंबर किस्त है वो मई 2023 में मिल सकती है, तो हमें मई 2023 से पहले पहले अपने पीएम किसान योजना के फॉर्म में जो गलती है उसे सुधार लेना है ताकि हमें चौदह नंबर किस्त के दो हजार रुपए मिल सके। साथ ही में कमेंट करके बताएं क्या आपको पीएम किसान योजना के पिछली किस्त के दो हजार रुपए मिले या फिर नहीं मिले। अगर आपको पिछली किस्त के दो हजार रुपए नहीं मिले, यानी कि तेरह नंबर किस्त के दो हजार रुपए नहीं मिले हैं, तो आपको चौदह नंबर किस्त के भी दो हजार रुपए नहीं मिलेंगे। अगर आप भी पीएम किसान योजना की चौदह नंबर किस्त लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपको तेरह नंबर किस्त नहीं दी गई है, दो हजार रुपए पिछली किस्त के नहीं मिले हैं, तो अगली किस्त लेने के लिए आपको क्या करना होगा। दोस्तों आप सभी को ले चलते हैं पीएम किसान योजना के ऑफिशियल पोर्टल पर, और वहीं पर आप सभी को बेनिफिशियरी स्टेटस में पीएम किसान योजना के फॉर्म के स्टेटस के द्वारा आपको बताएंगे कि आपके फॉर्म में आपको क्या अपडेट करवाना होगा, कहां पर आपको संपर्क करना होगा और कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको कहां पर जमा करवाने हैं। पीएम किसान योजना के ऑफिशियल पोर्टल की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहां पर आपको मिलता है बेनिफिशियरी स्टेटस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में पीएम किसान योजना का जो आपने फॉर्म भरा था उसमें जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। ये कैप्चा कोड दिए गए हैं, ये टाइप करेंगे और गेट डाटा पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही साथियों हम गेट डाटा पर क्लिक करेंगे तो पीएम किसान योजना के अंतर्गत जो हमने फॉर्म भर रखा है उसका स्टेटस इस तरह से हमारे सामने आ जाएगा। अगर हमें पीएम किसान योजना की तेरह नंबर किस्त नहीं मिली है तो उसका कारण हमें यहाँ पर मिल जाएगा।
यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं Aadhaar demo authentication status success दिखा रखा है, एलिजिबिलिटी स्टेटस में यस दिखा रखा है, पेमेंट मोड में आधार दिखा रखा है, लेकिन यहाँ पर farmer record has been rejected by PFMS या फिर बैंक, यानी कि यहाँ पर PFMS या फिर बैंक का जो स्टेटस है उसमें रिजेक्ट दिखाया गया है। ई केवाईसी भी इस किसान ने करवा ली है, ई केवाईसी में भी यस लिखा हुआ है। यहाँ पर अकाउंट नंबर में अकाउंट नंबर दिए गए हैं, साथ ही आईएफएससी कोड भी दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पर अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड नहीं आने चाहिए, यहाँ पर एनए आना चाहिए। साथ ही यहाँ पर पीएफएमएस या फिर बैंक के द्वारा जो रिजेक्ट किया गया है वो किस कारण से रिजेक्ट किया गया है वो कारण भी हमें यहाँ पर दिखा दिया जाएगा कि UID never enable for DBT, contact your bank to link Aadhaar with account, यानी कि हमारा बैंक खाते में आधार जुड़ा हुआ है, यहाँ पर पेमेंट मोड आधार दिखा रखा है, लेकिन डीबीटी अनेबल नहीं है। और बहुत बार ऐसा होता है कि डीबीटी अनेबल इस कारण से भी नहीं हो पाती है कि आधार कार्ड में नाम अलग है और बैंक खाते में अगर नाम अलग है तो डीबीटी अनेबल नहीं होगी। अगर आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ अलग है और बैंक खाते में डेट ऑफ बर्थ अलग है तो भी डीबीटी अनेबल नहीं होगी। इसलिए हमारे बैंक खाते के अनुसार या फिर हमारे आधार कार्ड के अनुसार हमारा बैंक खाता होना चाहिए, तभी डीबीटी अनेबल होगी। इस किसान की लैंड सीडिंग में भी यस लिखा हुआ है, इसका मतलब इस किसान का भूमि विवरण है वो सत्यापन हो चुका है, केवल और केवल बैंक खाते में आधार कार्ड जुड़ा हुआ है लेकिन डीबीटी अनेबल नहीं है। तो अपने आधार कार्ड को बैंक खाते में जुड़वाएं और डीबीटी अनेबल करवाएं ताकि आपको मई 2023 में पीएम किसान योजना की 14 नंबर किस्त के 2000 रुपए मिल सकें। तो इस किसान को 17/10/2022 के बाद में किस्तें नहीं दी गई है और इसका कारण यही है कि इनके बैंक खाते में आधार कार्ड जुड़ा हुआ है लेकिन डीबीटी अनेबल नहीं है, बैंक के द्वारा रिजेक्ट किया गया है। तो अपने आधार कार्ड में जो डिटेल है, नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, वही आपका बैंक खाते में होना चाहिए, तभी हमारा डीबीटी अनेबल होगा और तभी हमें पीएम किसान योजना की 14 नंबर किस्त के 2000 रुपए दिए जाएंगे। तो इस किसान के फॉर्म स्टेटस के अनुसार हम बात करें तो बाकी की सभी किस्तें दी गई है, लेकिन पिछली किस्त के 2000 रुपए नहीं दिए गए। अगर हमें ये नहीं पता है कि बैंक खाते में डीबीटी अनेबल कैसे होगी, कौन सा फॉर्म भरना होगा, कौन से डॉक्यूमेंट फॉर्म के साथ में लगाना होगा, फॉर्म किस तरह से भरना होगा, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो की लिंक दी गई है, उस वीडियो को देखकर आप अपने बैंक खाते में डीबीटी अनेबल करवा सकते हैं। अगर किसी पीएम किसान लाभार्थी के लैंड सीडिंग में नो लिखा हुआ है तो इसका मतलब किसान का भूमि विवरण सत्यापन नहीं हुआ है। पेमेंट मोड में आधार दिखा रखा है, एलिजिबिलिटी स्टेटस में यहाँ पर यस लिखा हुआ है, ई केवाईसी डन दिखा रखी है, यस दिखा रखा है। आधार डेमो ऑथेंटिकेशन स्टेटस में सक्सेस है, एलिजिबिलिटी स्टेटस में यस है, पेमेंट मोड में आधार है, अकाउंट नंबर में एन ए है और पीएफएमएस या फिर बैंक स्टेटस में farmer record has been accepted by PFMS या फिर बैंक, यानी कि बैंक के द्वारा भी इस किसान के रिकॉर्ड को एक्सेप्ट किया गया है।
और इस किसान का बैंक खाते में आधार कार्ड भी जुड़ा हुआ है, dbt enable है, लेकिन लैंड सीडिंग में नो लिखा हुआ है। तो अगर किसी किसान के यहाँ पर लैंड सीडिंग में नो लिखा हुआ है तो इसका मतलब इस किसान का भूमि विवरण सत्यापन नहीं हुआ है या फिर सत्यापन होते समय रिजेक्ट हो गया। ऐसे में किसान को क्या करना होगा, कहां पर कौन से डॉक्यूमेंट जमा करवाने होंगे, वो हम आपको बता दें। अगर किसी किसान के लैंड सीडिंग में नो लिखा हुआ आ रहा है तो उस किसान को कुछ डॉक्यूमेंट अपनी तहसील में पीएम किसान योजना के अधिकारी को जमा करवाने होंगे। जैसे जो किसान पीएम किसान योजना में जुड़ा हुआ है, लैंड सीडिंग में नो लिखा हुआ है, उस किसान को अपनी जो भी कृषि योग्य भूमि है उसका जमाबंदी या फिर खतौनी को प्रिंट करवा लेना है और जमाबंदी या फिर खतौनी को पटवारी के द्वारा सत्यापित करवा लेना है। उसके बाद में पीएम किसान योजना का स्टेटस है उसे प्रिंट करवा लेना है। और तीन नंबर है किसान का आधार कार्ड की प्रतिलिपि भी आपको साथ में लगानी है। तो ये तीन दस्तावेज हमें अपने तहसील के पीएम किसान योजना का जो अधिकारी है उसे हमें जमा करवा देना है। जैसे ही हम ये तीन डॉक्यूमेंट जमा करवा देंगे तो हमारा जो पीएम किसान योजना का फॉर्म है उसमें लैंड सीडिंग में नो लिखा हुआ है उसमें यस हो जाएगा और हमें साल के छः हज़ार रुपये मिल जाएंगे और आने वाली जो किस्त है उसके भी दो हज़ार रुपये मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज हमने आपको आपके बहुत ही काम आने वाली जानकारी बताई है कि अगर कोई ऐसा किसान है जिसके आधार कार्ड बैंक खाते में जुड़ा हुआ है, dbt enable नहीं है, तो वो अपनी डीबीटी कैसे अनेबल करवा सकते हैं। साथ ही ऐसे किसान हैं जिनके नाम कृषि योग्य भूमि है लेकिन फिर भी पीएम किसान योजना के फॉर्म स्टेटस में लैंड सीडिंग में नो लिखा हुआ है, तो वो अपने लैंड सीडिंग में यस कैसे करवा सकते हैं। अब हम आपको बता दें कि पीएम किसान योजना की 14 नंबर किस्त किस किसान को दी जाएंगी। आधार डेमो ऑथेंटिकेशन स्टेटस में सक्सेस लिखा हुआ है, ई के वाई सी यस लिखा हुआ है, एलिजिबिलिटी यस लिखा हुआ है, पेमेंट मोड में आधार अकाउंट नंबर में एन ए लिखा हुआ है, farmer record has been accepted by PFMS या फिर बैंक लिखा हुआ है, उसके बाद में लैंड सीडिंग में यस लिखा हुआ है। तो ऐसे किसानों को 14 नंबर किस्त दी जाएगी और इस किसान को लगातार किस्तें मिल रही है। क्या आपको भी लगातार किस्तें मिली या फिर नहीं मिली, आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत इस किसान को 13 नंबर किस्त मिल चुकी है और पीएम किसान योजना की 14 नंबर किस्त है वो मई में दी जाएगी, क्योंकि पिछले साल भी मई में दो हजार रुपए दिए गए थे और इस बार भी मई 2023 में 14 नंबर किस्त के दो हजार रुपए पीएम किसान योजना से जुड़े हुए किसानों के खाते में दो दो हजार रुपए भेजे जाएंगे। अगर आपके मन में पीएम किसान योजना से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है तो आप हमें निसंकोच कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको तुरंत रिप्लाई दिया जाएगा। साथ ही पीएम किसान योजना के यहाँ पर आपको हेल्पलाइन नंबर भी मिलते हैं, one double five two six one पर आप कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं। उम्मीद आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। तो साथियों आज हमने आपको बताया कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अगर आपको पिछली किस्त के दो हजार रुपए नहीं मिले हैं, अगर आप चौदह नंबर किस्त के दो हजार रुपए लेना चाहते हैं तो आपके फॉर्म में आपको क्या अपडेट करवाना होगा। उम्मीद करते हैं आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। ऐसे ही आपके काम आने वाली वीडियोस हर दिन देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जानकारी के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।